Hello friends, today we are going to discuss about the chapter Lost Spring, the stories of stolen childhood. Lost Spring का मतलब समझ रहे होंगे आप, खोया हुआ वसंत, और स्टोरीज ऑफ स्टोलन चाइल्डहुड जहाँ पर उनके बचपन को छीन लिया जाता है। मतलब जो बच्चे का क्या होता है, लॉस्ट स्प्रिंग का मतलब होता है स्प्रिंग एज कह सकते हैं आप, जो एडोलेसेंस एज होती है, जो चाइल्डहुड होता है बच्चे का, जिस एज में उसे खेलना, कूदना, पढ़ना और लिखना सब कुछ होता है, उस एज में ही क्या हो गया, उसके जो बचपन है वो छीन लिया जाता है। और वो किसके द्वारा छीन लिया जाता है, उसके जो हमारी परंपराएँ हैं, जो हमारी गरीबी है, या जो हमें पढ़ने की अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है, या जो हमारी आ, क्या कह सकते हैं कंडीशन है, फैमिली कंडीशंस होती हैं, उसकी वजह से हमारा जो बचपन छीन जाता है, उसको यहाँ पे कोट किया है अनीस जंग ने। और उन्होंने ये बताने की कोशिश की है कि एक जो एज होती है बच्चे की जिसमें उसे पढ़ना चाहिए और खूब मेहनत करनी चाहिए, अपना फ्यूचर बनाना चाहिए, उस एज में वो क्या कर रहा होता है, इसको बताने की कोशिश की है। इस चैप्टर को शुरू करने से पहले हम कुछ इसके इंपॉर्टेंट वर्ड्स को जान लेते हैं, जिनका अर्थ जानना जरूरी है क्योंकि ये इस चैप्टर में हमको मिलेंगे। सबसे पहला है लुकिंग फॉर। लुकिंग फॉर का मतलब होता है सर्चिंग फॉर, किसी चीज़ की तलाश करने को बोलते हैं लुकिंग फॉर। उसके परपिचुअल स्टेट ऑफ पॉवर्टी, इसका मतलब होता है आपका लगातार गरीब बने रहना, मतलब कि जो हमारी गरीब, परपिचुअल स्टेट ऑफ पॉवर्टी का मतलब लगातार गरीबी की अवस्था, मतलब जब हम गरीब ही रहते हैं और हमारी जो कंडीशन होती है, फाइनेंशियल कंडीशन होती है, वो कभी भी इम्प्रूव नहीं होती है, हम गरीबी बने रहते हैं। अगला है slog their daylight hours. Slog their daylight hours का मतलब होता है दिन के समय कठोर परिश्रम करते हैं, मतलब दिन भर मेहनत मजदूरी करते रहना, दिन भर हार्डवर्क करना ताकि हम दो टाइम की रोटी जुटा सकें। डार्क हटमेंट्स, डार्क हटमेंट्स का मतलब होता है आपका बैरक, ठीक है, मतलब जिसको कह सकते हैं ऐसी हट्स जिसमें ये लोग रहते हैं और जिसमें 24 घंटे क्या छाया रहता है, अंधेरा छाया रहता है, ये भी कि और उनके पास लाइट भी नहीं होती है, ये भी गरीबी का प्रतीक है। उसके बाद है रूफ ओवर हिज हेड, मतलब मुश्किल से घर के ऊपर छत होना, मतलब अपना सर ढकने के लिए जगह होना, इसको आप कह सकते हैं roof over his head. Impose the baggage on the child, impose the baggage of child का मतलब होता है कि बच्चे के ऊपर किसी चीज़ बोझ को ला देना, ठीक है, उसके ऊपर किसी जिम्मेदारी को डाल देना या उसको कि लंबे समय तक किसी काम को करने के लिए विवश करना, इसको कह सकते हैं impose the baggage on the child. अब चैप्टर को शुरू करते हैं। अब यहाँ पर चैप्टर में शुरुआत में देखते हैं क्या हो रहा है। Why do you do this, अब जो राइटर है वो पूछ रहे हैं why do you do this, तुम ये क्यों कर रहे हो। उससे पहले देखिए, sometimes I find a rupee in the garbage, मतलब कई बार क्या होता है कि मैं जो पैसे वो कहाँ मिल जाते हैं मुझे, कूड़े मिल जाते हैं। इसका मतलब क्या होता है, कई बार जो क्वालिटी वाली चीज़ें होती हैं वो भी क्या मिलती हैं, किसी गंदी जगह मिल जाती हैं। यहाँ पर कह सकते हैं कि जो टैलेंट है वो गरीबी में भी हो सकता है, ये जरूरी नहीं कि जो बहुत अच्छी स्कूल में पढ़ते हैं, बहुत अच्छी फैमिली में रहते हैं वही टैलेंटेड हो सकते हैं। जो गरीब परिवारों में रहते हैं, जिनके पास सुविधाओं का अनुभव अभाव होता है, वो भी क्या हो सकते हैं, बहुत टैलेंटेड हो, स्किल्ड हो सकते हैं और काम की चीज़ें हो सकती हैं जो देश को या दुनिया को क्या दे सकते हैं, अच्छा फ्यूचर दे सकते हैं, अच्छा गाइडेंस दे सकते हैं। इसलिए कह रहा है sometimes I find a rupee in the garbage. कई बार मुझे पैसा कहाँ मिल जाता है, आपको कूड़े में मिल जाता है। अब वो जो राइटर क्या कह रहा है, why do you do this, तुम ये क्यों करते हो। I ask Saheb whom I encounter every morning, ठीक है, scrounging for gold in the garbage dumps of my neighbourhood. अब यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि जो आ, तुम ये काम क्यों करते हो, ये कौन पूछ रहा है, ये पूछ रहा है राइटर। और वो क्या कह रहे हैं, आई आस्क साहेब, मैं साहेब से पूछता हूँ, हुम आई इनकाउंटर, जिसके साथ मेरा क्या आमना सामना, इनकाउंटर का मतलब क्या होता है, आमना सामना होना। एवरी मॉर्निंग, प्रत्येक सुबह को मेरा क्या होता है, आमना सामना होता है। उसके बाद क्या होता है, scrounging for gold in the garbage, जो क्या करता है, स्क्राउंजिंग करता रहता है, मतलब क्या करता रहता है, ढूंढता रहता है, उड़ा ले जाता है। उड़ा उड़ा लेने का मतलब क्या होता है कि जो बिना किसी परमिशन के किसी चीज़ को उठा कर ले जाना, तो क्या करता है वो जो बच्चा होता है, जो साहेब होता है, वो कूड़े में क्या करता है, गोल्ड ढूंढता है और वहाँ पर कि बिना किसी बताए, स्वाभाविक सी बात है, कूड़े से क्या बताएगा किसी को, तो वहाँ से वो क्या करता है, उठा कर ले जाता है क्या, gold, dumps of my neighbourhood, gold को इकट्ठा करता है। और ये जो डम्प्स, डम्प्स का मतलब हीप, मतलब जहाँ पर कूड़ा इकट्ठा किया जाता है, कूड़ा करकट को इकट्ठा किया जाता है, ठीक है, उस ढेर को, उस डंप को, ठीक है, उस हीप में से क्या करता है वो, क्या ले जाता है, गोल्ड को उठा करके ले जाता है। ऑफ माई नाइबरहुड, जो कि कहाँ मेरे बगल में ही है। तो वो जो कूड़ा करकट है जो मेरे बगल में ही क्या रहता है, बगल, मेरे घर के बगल में ही क्या रहता है, पड़ा रहता है, वहाँ पर से जो साहेब है वो उस गार्बेज में से गोल्ड को उड़ा करके या उठा करके ले जाता है। Saheb left his home long ago, Saheb ने क्या किया था, लेफ्ट मैंने छोड़ना, हिज होम लॉन्ग एगो काफ़ी पहले, साहेब ने अपना घर बहुत पहले छोड़ दिया था। Set amidst the green fields of Dhaka, ठीक है, जो ग्रीन फील्ड्स हैं ढाका के, मतलब जो वहाँ के क्या है, हरे भरे क्या खेत खलिहान है ढाका के, उसको बीच में ही वो छोड़ करके आ गया था बांग्लादेश से। His home is not even a distant memory, ठीक है, उसको his home is not even a distant memory, उसके दिमाग में अब उस घर की बहुत ज़्यादा यादें नहीं है, मतलब जो साहेब है उसके दिमाग में उस वहाँ की बहुत ज़्यादा यादें नहीं है। There were many storms that swept away their fields and homes. There were many storm, storms का मतलब जो तूफान है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा जो तूफान आए, दैट स्वेप्ट, स्वीप से बनाया, स्वीप का पास्ट है स्वेप्ट, जो वहाँ के जो तूफान है उन्होंने क्या उड़ा दिया था उनके घर, किसको उड़ा दिया था, अवे दियर फील्ड्स, उनके खेतों की जो फसल होती है उसको उड़ा दिया था, एंड होम्स और घरों को, उनके जो वहाँ तूफान आए ढाका में, उन्होंने उनके घरों को और उनके फसलों को उड़ा दिया था। अब घरों को उड़ाने का मतलब घर भी उनके खरपतवार के बने रहे होंगे, हट्स रहे होंगे, झोपड़ियाँ रही होंगी। हिज मदर टेल्स हिम, उसकी माँ उसे बताती है, दैट्स वाई दे लेफ्ट, इसीलिए उन्होंने क्या कर दिया, उस बांग्लादेश को छोड़ दिया, ढाका को छोड़ दिया, क्योंकि वहाँ पर उनको रहने के लिए और आजीविका के लिए कुछ भी नहीं बचा था।
Looking for gold in the big city where he now lives. अब वो क्या करता है, ढूंढ रहा है। लुकिंग फॉर का मतलब अभी हमने वर्ड को देखा था, तलाश करना। वो क्या किसकी तलाश करता है, सोने की तलाश करता है, सोना, gold in the big cities, बड़े बड़े शहरों में, वेयर ही नाउ लिव्स, जहाँ वो अब रहता है। तो जिन बड़े शहरों में या जिस शहर में वो रहता है वहाँ पर वो क्या करता है, कूड़े में आ, और जो कचरा होता है वहाँ पर सोने की तलाश करता है, और वहाँ अगर उसे कुछ सोने का मिल जाता है तो उसको इकट्ठा करता है, जिससे वो अपनी आजीविका चलाते हैं। I have nothing else to do, मेरे पास के अलावा करने के लिए कुछ भी नहीं है। He mutters looking away, hollow the advice must sound. He mutter बुदबुदाना, म्यूटर्स का मतलब हो सकता है यहाँ पे क्या है, बुदबुदाना, ठीक है। तो वो क्या करता है, वो बुदबुदाता है लुकिंग अवे और दूर देखता है, मतलब उसके जो जब वो इस बात को बोलता है I have nothing else to do, मेरे पास करने के लिए कुछ नहीं है, तो वो इस बात को बहुत कॉन्फिडेंस से नहीं बोल पाता है, क्योंकि वो क्या है, बहुत गरीब है, तो इसलिए वो क्या है, थोड़ा धीमे स्वर में बुदबुदाते हुए इस बात को कहता है और लुकिंग अवे, और इस पर इतना कॉन्फिडेंस नहीं होता कि इस बात को बोलते समय उसका जो राइटर है उसका सामना कर सके और उसकी तरफ देख पाए, इसलिए वो किसी और दिशा में देखना शुरू कर देता है और तब इस बात को बोलता है। गो टू स्कूल, अब जो राइटर वो क्या कहते हैं, गो टू स्कूल, स्कूल जाओ, <clears throat> स्कूल क्यों नहीं जाते, स्कूल जाओ। आई से ग्लिबली, आई से ग्लिबली का मतलब क्या होता है, सहज भाव से, मतलब थोड़ा सा फ्लैटरी ढंग से, थोड़ा सा जिसको कहते हैं बहुत पोलाइटली, ठीक है, तो थोड़ा बना के बोलने का कि मैंने बहुत बना के बोला है, थोड़ा जैसे हम बनते ही हैं किसी के सामने जब कोई बुरी स्थिति में होता है तो हम थोड़ा बड़े बनने की कोशिश करते हैं और उसको बोलते हैं कि स्कूल क्यों नहीं जाते, इस बात को मैं बहुत सहज भाव से कहता हूँ। रियलाइजिंग इमीडिएटली, लेकिन तुरंत ही मुझे महसूस होता है how hollow the advice must sound, जो मेरी एडवाइस है वो क्या है, कि उसमें कोई दम नहीं है। हाउ हॉलो मतलब खोखली है, तो जो मेरी एडवाइस है वो क्या है, बहुत ज़्यादा खोखली है, इसमें कोई ज़्यादा दम नहीं है जो मैंने बातें बोली, क्योंकि ज़्यादातर लोग अपने आप को शो ऑफ करने के लिए ऐसी बड़ी बड़ी बातें अपने से कमज़ोर लोगों के सामने बोलते हैं। There is no school in my neighbourhood, वो तुरंत जो बच्चा वो तुरंत रिएक्ट करता है उस बात पर, वो कहता है कि देयर इज नो स्कूल, वहाँ कोई स्कूल नहीं है, इन माई नाइबरहुड, मेरे पड़ोस में। वो कहता है कि मेरे पड़ोस में कोई स्कूल ही नहीं है तो मैं स्कूल कहाँ से जाऊँ। When they build one I will go, जब वो स्कूल बन जाएंगे, व्हेन दे बिल्ड वन, जब वो स्कूल बन जाएंगे, आई विल गो, तो मैं वहाँ जाऊँगा। अब देखिए, अब कह रहा हूँ कि if I start school will you come, अगर मैं स्कूल शुरू करूँगा तो क्या तुम आओगे। आई आस्क हाफ जोकिंग, लेकिन इस बात को मैं कैसे कहता हूँ, थोड़ा जोक मजाकिया ढंग से कहता हूँ। आई आस्क हाफ जोकिंग मतलब मैं थोड़ा मजाकिया ढंग से इस बात को कहता हूँ। Yes he says smiling broadly, वो बोलता हाँ बिल्कुल, और बहुत स्माइल मतलब बहुत उसके चेहरे पे एक रौनक होती है, एक चमक होती है, और उसके साथ वो कहता है कि हाँ मैं बिल्कुल स्कूल में आऊँगा अगर आप स्कूल शुरू करते हैं तो। ए फ्यू डेज लेटर, कुछ दिन बाद, I see him running up to me, कुछ दिन बाद मैं देखता हूँ कि ही वो जो है रनिंग अप टू मी वो मेरी तरफ दौड़ के आ रहा है। Is your school ready, और मुझसे सीधा पूछता है कि क्या तुम्हारा स्कूल शुरू हो गया है। Is your school ready, क्या तुम्हारा स्कूल शुरू हो गया है। It takes longer to build a school, it takes a longer मतलब ये जो स्कूल है वो बनने में क्या लेगा, बहुत ज़्यादा अभी समय लेगा, बहुत ज़्यादा टाइम लेगा। ये मेरा उत्तर होता है, आई सेज, मैं कहता हूँ। Embarrassed at having made a promise that was not meant, ठीक है। और एम्बेरेस्ड का मतलब होता है लज्जित होकर, लज्जित होकर मैं क्या करता हूँ, इस बात को कहता हूँ। और जो मेरा कहने का तात्पर्य होता है at having made a promise that was not meant, मतलब जो मैं उससे एक वादा करता हूँ कि भाई मैं ये जो स्कूल है वो क्या हो गया, बहुत जल्दी शुरू हो जाएगा, उसका क्या होगा, वो एक फॉल्स होता है, that was false. क्योंकि जो मैं उससे कमिटमेंट कर रहा हूँ कि मेरा जो स्कूल है, जो मैं प्रॉमिस कर रहा हूँ कि मेरा स्कूल है, वो क्या है, उसका कोई मायने नहीं है, क्योंकि वो जो मैं उससे प्रॉमिस कर रहा हूँ सब क्या है, झूठ है। But promise like mine abound in every corner of his bleak world, लेकिन मेरे जैसे जो प्रॉमिस है, मेरे जैसे जो उसको क्या दिए जाते हैं, वादे किए जाते हैं, every corner of his bleak world, उसकी जो दुनिया है, कैसी दुनिया है, कठोर दुनिया है, रूखी दुनिया है, क्योंकि वो बहुत कठोर, अ, मेहनत कर रहा है, स्ट्रगल कर रहा है, तो उसकी ये जो कठोर दुनिया है उसके प्रत्येक कॉर्नर में, प्रत्येक हिस्से में इस तरह के प्रॉमिस पड़े रहते हैं, क्योंकि हर कोई आता है और उससे इस तरह की बातें करता है, कोई एक वादा करके चला जाता है और फिर वो दोबारा उस वादे को कभी पूरा नहीं करता है। तो उसे इन, अ, झूठे वादों की क्या हो गई है, आदत हो गई है। और उसके जो झोपड़ी है, उसके जो घर है, उसके या उसके जो दिमाग है, उसके कोनों कोनों में इस तरह के झूठे वादे पड़े हुए हैं, इसलिए उस बात पर बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देता है। आफ्टर मंथ, एक महीने बाद, ऑफ नोइंग हिम, उसको जानने के बाद, I ask him his name, एक जब मैं उसको जान जाता हूँ तो उसको जानने के बाद मैं उससे क्या करता हूँ, उसका नाम पूछता हूँ, साहिब आलम। और वो कहता है कि मेरा नाम क्या है, साहिब आलम है, मेरा नाम साहिब आलम है। ही अनाउंस, वो बोलता है, he does not know what it means, लेकिन वो इसका अर्थ नहीं जानता। He does not know what it means, इसका क्या अर्थ होता है साहिब आलम का, वो इसको नहीं जानता है। If he knew its meaning, अगर वो इसके अर्थ को जान जाए, लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स, तो उसका अर्थ होता है लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स, मतलब ये जो ब्रह्मांड है उसका भगवान, ठीक है, उसका खुदा। तो जो लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स है, जो इस पूरी ब्रह्मांड का भगवान है, वो साहिब आलम का अर्थ होता है। He would have a hard time believing it, तो उसको इसको, अ, सुनने में, इसको समझने में और इसके अर्थ को समझने में क्या होगा, काफ़ी समय लगेगा। इसको विश्वास करने में कि उसका जो नाम का अर्थ है वो है कि वो दुनिया का क्या है, भगवान है, इस ब्रह्मांड का भगवान है, इसको समझने में उससे क्या लग जाएगा और इस बात पर विश्वास करने में मुझे बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा। Unaware of what his names represent, अपने अज्ञान, जो अवेयर का मतलब जागरूक और अनअवेयर का मतलब जिसकी उसके जागरूक मतलब जिसका उसका ज्ञान नहीं है, of what his name represent, कि उसका नाम क्या, क्या रिप्रेजेंट करता है, क्या दिखाता है, उसका नाम क्या दिखा रहा है, कि उसका अर्थ, नाम का अर्थ क्या है, इसको जाने बगैर he roams the streets with his friends, वो जो रोम है ना, घूमना होता है, स्ट्रीट्स गलियों में, विद his friends, वो अपने नाम के अर्थ को जाने बगैर, ठीक है, उन गलियों में घूमता रहता है।
An army of the barefoot boys who appear like the morning birds and disappear at noon. और आर्मी ऑफ बेयरफुट बॉयज़ मतलब उस सेना का मतलब बहुत सारा जो उनका झुंड होता है, ग्रुप होता है दोस्तों का, उनके साथ वो कैसे घूमते हैं, वो लड़कों के साथ। Appear like army barefoot boys, barefoot का मतलब नंगे पैर, बेयर मैंने नंगे पैर, बॉयज़ फुट का मतलब पैर, नंगे पैर जो चलते हैं। तो वो जो बच्चे हैं क्योंकि वो गरीब परिवारों से आते हैं इसलिए उनके पैरों में क्या नहीं है, जूते चप्पल कुछ नहीं है। तो उनकी सारे जो उनका ग्रुप है, जो दोस्तों का ग्रुप है, झुंड है, वो सब ऐसे हैं जिनके पैरों में जूते चप्पल नहीं है, इसलिए वो शाम क्या करते हैं, घूम उन गलियों में घूमते रहते हैं झुंड बना करके। और जैसे क्या होते हैं जो लाइक कहता है मॉर्निंग बर्ड्स, जैसे कि जो सुबह सुबह की पक्षियाँ होती हैं वो झुंड बना करके आती हैं और शाम को क्या हो जाती हैं, दिन तक क्या हो जाती हैं, डिसअपियर हो जाती है, फिर ओझल हो जाती हैं आंखों से। उस तरह से ये बच्चे भी सुबह आते हैं और दिन तक फिर क्या हो जाते हैं, ओझल हो जाते हैं और इनके पैरों में जूते चप्पल भी नहीं होते हैं। ओवर द मंथ, एक महीने बाद, I have come to recognise each of them, मुझे भी उनको रिकॉग्नाइज करने मतलब पहचानने में कितना समय लग गया, एक महीना। और एक महीने बाद मैं क्या कर पाया उनको, I have come to recognise, recognise मतलब पहचानना, मैं उनको पहचान सका एक महीने बाद। Why aren't you wearing chappals, अब मैंने उनसे पूछा कि भाई तुम चप्पल क्यों नहीं पहनते, फिर वो जो बड़े लोग बड़ी बातें, ठीक है, तो वो बोलते हैं कि भाई तुम जो हो चप्पल क्यों नहीं पहनते। आई आस्क हिम, मैं उनसे पूछता हूँ। My mother did not bring them down from the shelf, तो बच्चा बोलता है कि मेरी माँ जो है उनको सेल्फ, जो छत की सेल्फ होती है, जो घर की सेल्फ होती है जहाँ आप सामान रख वगैरह रखते हैं, वहाँ से उनको नीचे नहीं उतार पाती है, इसलिए नहीं पहन पाता हूँ। ही आंसर सिंपली, बहुत साधारण ढंग से उसने इस बात को उत्तर दिया कि मेरी माँ जो सेल्फ बनी है हमारे घर में उससे उसको नहीं उतार पाती, इसलिए मैं चप्पल नहीं पहन पाता हूँ। Even if she did he will throw them off, और अगर वो ऐसा कर भी पाती, अगर मतलब उसकी माँ क्या कर पाती, वो सेल्फ से चप्पल निकाल भी पाती, तो वो उनको throw off, throw them off, तो वो बच्चा क्या करता, उनको दूर फेंक देता। एड्स अनदर, ये दूसरे बच्चे ने कहा कि दूसरा बच्चा कहता है भाई अगर इसकी माँ सेल्फ से उस चप्पल को निकाल भी दे तो ये बच्चा उनको उनको यहाँ से दूर फेंक देगा। Who is wearing shoes that do not match, और ये बात किसने बोली, उस बच्चे ने बोली जिसने क्या पहने हुए थे, जूते पहने थे, लेकिन वो क्या नहीं कर रहे थे, आपस में मैच नहीं कर रहे थे, मतलब वो आपस में प्रॉपर नहीं थे, या तो उसने उल्टे पहने थे या उनके कलर डिफरेंट थे। When I comment on it, जब मैंने इस बात पे कमेंट किया, मतलब मैंने जब ये बोला भाई कि तुम्हारे जो जूते हैं वो सही ढंग से नहीं पहने, ये तो आपस में मैच ही नहीं कर रहे, जब मैंने इस बात पे कमेंट किया, he shuffles his feet at saying nothing, तो उसने अपने पैरों को क्या किया, ज़मीन पर रगड़ा या पैरों को अपना घुमा दिया, इधर उधर कर दिया, या अपने पैरों को ज़मीन पर रगड़ दिया, और उसके बाद क्या कर दिया, उसने बोला कुछ नहीं। I was I want shoes, मैं जूते चाहता हूँ, सेज ए थर्ड बॉय। अब तीसरे बच्चे ने बोला, दूसरे ने तो क्या किया, अपने जूतों को ज़मीन में रगड़ा या थोड़ा इधर उधर किया, और जो तीसरा बच्चा बोलता I want shoes, मुझे जूते चाहिए। तीसरा बच्चा बोलता who has never worn a pair of his life, जिसने कभी भी अपनी लाइफ में जूतों की एक जोड़ी भी नहीं पहनी थी, इसलिए वो बच्चा बोलता कि मुझे जूते चाहिए। Travelling across the country I have seen children walking barefoot, travelling मतलब यात्रा करते हुए, अक्रॉस द कंट्री पूरी देश की, I have seen मैंने देखा और मैंने पाया, चिल्ड्रन वॉकिंग बेयरफुट, जो बच्चे हैं वो कैसे चल रहे हैं, वो चल रहे हैं नंगे पैर, उनके पैरों में कोई जूते चप्पल नहीं है।
इन सिटीज़ शहरों में ऑन विलेज रोड्स गाँव की जो रोड्स होती है उनमें it is not lack of money ठीक है मतलब जो शहर के, शहर हैं और जो गाँव की रोड्स हैं, उनमें मैंने बच्चों को नंगे पैर चलते हुए देखा। अब उसका कारण बता रहे it is not lack of money ये जो बच्चों के पैरों में जूते चप्पल नहीं है, ये पैसों की कमी की वजह से नहीं है। But a tradition to stay barefoot ये एक वहाँ की एक परंपरा है, नंगे पैर रहना। मतलब जो गाँव और शहर है, वहाँ के बच्चे जो नंगे पैर चल रहे हैं, वो इसलिए नहीं कि उनके पास पैसा नहीं है, वो इसलिए चल रहे हैं क्योंकि नंगे पैर चलना उनकी क्या है, परंपरा है। Is one explanation ये उसका एक कारण हो सकता है, एक उसका क्या हो सकता है, एक व्याख्या हो सकती है उनके नंगे पैर चलने की। I wonder मुझे आश्चर्य हुआ if this is if this is only an excuse कि अगर ये केवल एक बहाना है to explain away a perpetual state of poverty ठीक है, कि उनकी जो क्या है, दरिद्रता है, उनकी जो क्या है, गरीबी है, उसको दूर रखने का क्या है, एक अगर तरीका है मतलब never ending the condition of being poor कि उनकी जो गरीबी है, उससे बचे रहना है, उससे बचने का एक तरीका, उसका एक बहाना है, ठीक है। तो ये एक उनका बहाना हो सकता है कि भाई वो चप्पल इसलिए नहीं पहनते क्योंकि वो क्या है, लोग गरीब हैं और वो अपनी गरीबी को क्या नहीं करना चाह रहे, लोगों के सामने नहीं लाना चाह रहे, लोगों को नहीं बताना चाह रहे, इसलिए लोग कह देते हैं कि ये हमारी क्या है, परंपरा है। I remember a story a man from Udupi once told me I remember मुझे याद आ रही है, ठीक है स्टोरी एक कहानी a man from Udupi once told me जो कि मुझे एक उडुपी के आदमी ने सुनाई थी और बताई थी। वो क्या थी? एज ए यंग बॉय एक जवान लड़का he would go to school past an old temple ठीक है, वो एक बच्चा जो जवान लड़का था, वो स्कूल जाता था और उसके बगल में क्या था, एक मंदिर था, उस मंदिर से गुजरते वो स्कूल जाता था। Where he where his father was a priest जहाँ उसके पिताजी क्या थे, पादरी थे। He would stop briefly at the temple वो क्या करता थोड़ी देर के लिए उस टेंपल पे क्या ब्रीफली मतलब थोड़ी देर के लिए रुकता था and pray for pair of shoes और उस, वहाँ पर क्या करता था, भगवान से क्या करता था, एक जो जोड़ी जूतों की क्या करता, प्रार्थना करता कि भगवान मुझे एक जोड़ी जूते दे देना। Third year thirty years later तीस साल बाद आई विजिटेड his town मैंने उस कस्बे की यात्रा की एंड the temple और उस, उसी मंदिर की यात्रा की which was now down drowned in an air of the desolation जो कि अब क्या हो गया है, वो जो मंदिर है, वो किसमें डूब गया है, वो जो मंदिर है, वो किसमें डूब गया है, उजाड़ हो गया है मतलब जो वहाँ की वातावरण है, उसमें क्या हो गया, वो उजाड़ हो गया है वो मंदिर, और वो मंदिर अब क्या नहीं रहा, उस स्थिति में नहीं रहा जैसे वो उस स्थिति में था जब मैंने उसको देखा था। तो वो मंदिर क्या हो गया, मंदिर क्या हो गया, उजाड़ हो गया है। इन द बैकयार्ड उसके मंदिर के जो पीछे की साइड है उसमें where lived the new priest जहाँ की अब क्या रहता है, एक नया पुजारी रहता है। There were red and white plastic chairs वहाँ पर क्या लगी हुई है, लाल और कैसी लगी हुई है, वाइट सफ़ेद प्लास्टिक की चेयर्स लगी हुई हैं। A young boy dress in a grey uniform एक जो बच्चा है, उस लड़का है, उसने क्या पहनी है, ग्रे कलर की यूनिफॉर्म पहनी हुई है, ड्रेस पहनी है। वेयरिंग सॉक्स एंड शूज उसने क्या पहने मोजे पहने हुए और जूते पहने हुए arrived panting and threw his school bag on a folding bed और अराइव्ड आता है पेंटिंग का मतलब हाँफते हुए, दौड़ते हुए, हाँफते हुए आता है एंड थ्रू और फेंकता है his school bag on a folding bed और फोल्डिंग जो चारपाई होती है उसमें अपना बैग को फेंकता है। एक बच्चा आता है वो अपने बैग को, स्कूल बैग को फोल्डिंग चारपाई पे फेंकता है। लुकिंग एट द बॉय बच्चे पर देखते हुए आई रिमेंबर्ड मुझे याद आती है द प्रेयर अनदर बॉय वो जो बच्चा आ, क्या करता था प्रार्थना करता था कि भगवान मुझे एक जोड़ी जूता दे देना उसकी मुझे याद आती है। Had made to his the goddess when he had finally got a pair of shoes और देवी क्या करती है उसकी प्रार्थना सुन लेती है और उसको क्या देती है एक जोड़ी जो जूता दे देती है। Let me never lose them और फिर वो ये प्रार्थना करता है कि भगवान इस जो जो जोड़ी जूता मुझे मिला है ये मैं ऐसे कभी ना खोऊं। ये जोड़ी जो जूता के है वो मेरे पास हमेशा बनी रहे। The goddess had granted his prayer जो गॉडेस होती है, जो देवी होती है, उसकी जो प्रेयर प्रार्थना होती है, उसको ग्रांट कर लेती है मतलब उसको अनुमति देती है, उसको स्वीकार कर लेती है। यंग बॉय जो जवान लड़का होता है like the son of the priest now wore shoes wore shoes और वो जो जवान लड़का होता है, वो भी क्या करता है, जो प्रिस्ट का लड़का है, जो कि जूते पहनता है, उसी की तरह वो भी क्या पहनने लग जाता है, जूते पहनने लग जाता है, क्योंकि उसकी जो प्रार्थना थी वो किसने सुन ली है, देवी ने सुन ली है, इसलिए वो पुजारी के लड़के की तरह वो भी क्या पहन लेता है, अब वो जूते पहनता है। But many others like the rag pickers लेकिन उसी की तरह मैनी अदर्स और सारे जो लड़के हैं रैग पिकर्स का मतलब कूड़ा करकट उठाने वाले इन माई नेबरहुड मेरे पड़ोस में रिमेन शूजलेस वो अभी भी क्या है शूजलेस है, उनके पास अभी भी क्या नहीं है, जूते नहीं है। तो ऐसे बहुत सारे बच्चे अभी हैं जिनके पास जूते नहीं है, कुछ को तो मिल गए लेकिन कुछ के पास नहीं है। Remaining part of this particular chapter we will do in next video. Thank you very much.